नई दिली में मंगलवार को विश्व व्यापार संगठन की अनुपचारिक मंत्री अस्तरिय बैठक में प्रतिनीधियों से मुलाकात करते हुए प्रधान मंत्री नेन्द्र मोदी ने कहा कि विश्व व्यापार संगठन मतवेदों को सुल जाने की कारगर प्रनाली है उन्होंने आगे कहा कि सभी देशों को बहुँ पक्षिये व्यापार प्रनाली की चुनोतियों का सामना करना होगा। इस पर कुछ सरदस्यों ने वैस्विक व्यापार को बढ़ावा देने और संस्ता को मजबूत करने का आवान किया। 2018 के प्रतिस्तित पदम पुरस्कारों से किया सम्मानित। इस दोरान प्रसित संगितकार, इलया राजा, साहितिकार, पी परमेश्वरन और सास्त्रिय गायक उस्ताद गुलाम मुस्तफा खा को किया गया सम्मानित। बिहार के अरवल जिले के कलेर पुलिस थाने में कैद आरोपी ठाकूर विघा निवासी बवन साव की मौत। लोक आस्था का महापर्व छोट आज नहाय खाय के साथ हुआ सुरू। गुरुवार को खरना सुकृवार को साज का अरग और सनिवार को भोर अरग के साथ पर्व का होगा समापन। कैबिनेट ने बिहार राज वीवी सेवा आयोग विधय के प्रारूप को दी मंजूरी। 7482 व्यक्षाताओं की होगी भरती। साथ नहीं कैबिनेट ने सिख्षकों के अस्तनांतरन, अनुसासनिक कारेवाई और प्रोनाति के लिए ई नियमावली को भी दी मंजूरी। 1964 की बेहतरीन फिल्मों में से एक वो कौन थी को क्रियर्स इंटर्टेन्मेंट ने खडीर कर इसकी रिमेक बनाने की की तेयारी। बॉलिवूर से मिली जानकारी के अनुसार मनोज कुमार के किरदार के लिए साहित कपूर को किया गया फाइनल। साथ अप्रेल से होगा आईपियल सुरू वही 27 मई को मुंबई के वान खेरे एस्टेडियम में होगा फाइनल मुकाबला। आईपियल के इतिहास में सबसे महंगे खिलाडी बने विराट कोहली। बिहार के धर्ती पर जन्मे मसुहूर सहनाई वादक उस्ताद विश्विल्ला खा के 102 में जन्मदीन पर गूगल ने विशेश जूडल बना कर दी सरधांजली। बिहार के डुमडाब में जन्मलिये उस्ताद विस्विल्ला खा का वरारसी के डालमंडी में पैत्रिक घर है और अपनी सहनाई वादन से दुनिया में भारत का नाम बुलंदियों पर पहुंचाने वाले उस्ताद विस्विल्ला खा को मुजनिव सौप परिवार की ओर से विर